हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं Sbc Kitchen में। आज हम बनाएंगे बहुत ही आसान रेसिपी जिसका नाम है raita, जिसको बहुत ही चीज़ों के साथ खाया जा सकता है जैसे कि biryani, pulao आदि। और ये रेसिपी बनाने में बहुत ही आसान है, स्पेशली इस गर्मी के मौसम में इसको ठंडा करके खाने में मज़ा ही कुछ और है। तो आइए शुरू करते हैं दोस्तों बनाना raita. Raita बनाने के लिए लिया है मैंने दही, हरी मिर्च, पुदीना के पत्ते, टमाटर और प्याज, येलो मस्टर्ड सीड, खीरा और इसी के साथ मैं लूँगा थोड़ा सा शुगर जो इसको अच्छे से टेस्ट देगा। अभी मैं खीरा को पूरे तरीके से पील करूँगा। मुझे ये बाहर का हिस्सा नहीं चाहिए, इसीलिए इसको पील करके निकाल दूँगा और जो अंदर का वाइट हिस्सा रहेगा उसी को हम यूज़ करेंगे और सीड का जो पार्ट रहेगा उसको भी हम निकाल देंगे। मैंने अभी इसको पील कर लिया है। अभी मैं दोनों हिस्से को थोड़ा थोड़ा काट दूंगा, ऊपर और नीचे। उसके बाद जितना भी ये वेस्टेज निकल के आया उसको डस्टबिन में डाल देंगे। खीरे को अब हम बीच में से काट लेंगे और जितना भी सीड्स है अंदर उसको निकाल लेंगे। ऐसे करके मैं अभी सारा सीड्स को बाहर निकाल लूँगा। लगभग अभी सभी सीड्स को मैंने बाहर निकाल लिया है। इसको मैं अभी एक ग्रेटर के मदद से छोटे छोटे टुकड़े कर दूंगा, बिल्कुल ऐसे ग्रेटर लेके। खीरे को ग्रेट करते वक्त अपने उंगलियों का विशेष ध्यान रखिएगा, वरना आपका उंगलियों भी खीरे के साथ ही छिल सकता है। खीरों को मैंने अच्छे से घिस लिया है। अभी इसके अंदर जितना भी पानी है उसको मैं निकाल दूंगा अच्छे से निचोड़ के और बोल में डाल दूंगा। देखिए मैंने इसको बोल में डाल दिया है। तो चलिए अब हम इन सभी चीज़ों को छोटे छोटे टुकड़े में काट देते हैं। इन सभी को हम रफली चॉप करेंगे।
अभी हम इन सभी को जो कटा हुआ खीरा है उसके साथ मिक्स कर देंगे, बिल्कुल ऐसे ही करके। अभी हम गैस का फ्लेम ऑन करके दो चम्मच घी में मस्टर्ड सीड को थोड़ा फ्राई करेंगे और उसके बाद जैसे ये थोड़ा छिटकने लगेगा उसको हम raita के ऊपर से डाल देंगे। अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसको हम थोड़े देर के लिए ठंडे होने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पर अभी हम जो हमने दही लिया था उसको ऊपर से डाल देंगे। दही डालने के बाद हम इसको मीठा बना रहे हैं, इसीलिए हम इसको ऊपर से चीनी डाल देंगे, दो चम्मच चीनी। और ये डालने के बाद जो हमने मस्टर्ड सीड को फ्राई करके रखा था वो ऊपर से डाल देंगे। ये सब डालने के बाद अभी हम इसको अच्छे से चलाएंगे ताकि सारा फ्लेवर एक दूसरे में घुल जाए।
तो देखते देखते हमारा raita बनकर तैयार हो गया है दोस्तों। इस raita को बनाना बहुत ही आसान है, आप इजीली अपने घर पर इसको बना सकते हैं। अभी रमज़ान का महीना चल रहा है तो आप biryani के साथ, pulaw के साथ, किसी भी चीज़ों के साथ इसको खा सकते हैं। यदि आपको मेरा रेसिपी पसंद आया तो इसको ज़रूर ट्राई करिएगा दोस्तों।
दोस्तों अगर मेरा रेसिपी पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करिएगा और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों अगले हफ्ते नए वीडियो के साथ और नए रेसिपी के साथ। Till then stay happy, God bless you all.